नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपके अपने शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सोमवती अमावस्या जो कि 30 मई को है, उसके साथ ही आप सबसे बड़ी बात ये जानिए कि शनि जयंती भी है उस दिन। शनि जयंती का और अमावस्या का संयोग एक साथ बैठ रहा है और वो भी सोमवार के दिन। क्योंकि आप समझ सकते हैं कि भोलेनाथ और भगवान शनि और भगवान हनुमान जी और इन सब को प्रसन्न करने के लिए एक बहुत ही अच्छा अद्भुत संयोग बैठ रहा है। इस दिन आप जितने भी हो सके अपनी परेशानियों को, दुखों को, व्यथाओं को, अपने कष्टों को दूर करने के लिए जो उपाय कर सके ज़रूर करें। मैं आपको बताऊंगी कि जिन बच्चों के विवाह में देरी, विशेष तौर से देरी शब्द यूज़ करूंगी कि देरी है, यानी कि शनि भगवान का दिन है और देरी पर देरी होती जा रही है, कुछ समझ में नहीं आता है कि किस कारण से देरी हो रही है। किसी भी कारण से देरी हो रही हो, शनि जयंती है, आपको जो मैं उपाय बता रही हूँ वो शीघ्र विवाह के लिए करने ही करने हैं, आपको ज़रूर करने हैं। इन उपायों को माता पिता भी बच्चों के नाम का संकल्प लेकर कर सकते हैं, बच्चे खुद कर सकते हैं। मैं दोनों के लिए कहूँगी कि इस मौके को ना गंवाएं। ये जो अमावस्या 30 मई को आ रही है, इस दिन अवश्य उपाय करें। मैं बता रही हूँ लौंग का उपाय जो कि आपके किचन में ही है, आपकी रसोई में है, वो आपके खाने के स्वाद को ही नहीं बढ़ाता है। ज्योतिष में इसके इतने उपाय चमत्कारी हैं कि आप इसके चमत्कारी उपायों के अद्भुत परिणाम जान नहीं सकते कि कितने अद्भुत परिणाम मिलते हैं इसके, और किस्मत एकदम से पलट जाती है, भाग्य आपका जाग जाता है। अमावस्या के दिन आप एक तो शनि जयंती होने के कारण क्या करिए, सबसे पहले मैं आपको ये कहूँगी कि लौंग आप दान जरूर करिएगा किसी न किसी को, किसी को भी करिए, चाहे मंदिर में ही छोड़ के आएँ आप, अगर कोई ज़रूरतमंद हो तो उसको भी दे सकते हैं, लेकिन उसके साथ ही दान जरूर करिए लौंग आप, आपका मंगल दोष समाप्त हो जाएगा इससे। जिस भी बच्चे को ये पता है कि उसके मंगल दोष है या जिसको नहीं पता है कि मेरे मंगल दोष है कि नहीं, उसका मंगल दोष समाप्त हो जाएगा। इसके साथ ही आपको आगे ये भी बताने वाली हूँ, ध्यान से सुन लीजिए एक एक बात को, उस दिन ज़रूर इस उपाय को करिएगा। आप थोड़ी सी लौंग लीजिएगा, यानी कि पाँच लौंग और तीन बड़ी इलायची, पाँच लौंग और तीन बड़ी इलायची, ये एक लेकर आप उस दिन सोमवती अमावस्या के दिन संध्या के समय कपूर के साथ आप किसी मिट्टी के छोटे से या तो दीपक ले लीजिए या कोई मिट्टी का छोटा सा एक ऐसा बर्तन हो खुला सा, ढक्कन टाइप का, जिसमें आप इसको जला लीजिए और जलाने के बाद पूरे घर में घुमाइए, पूरे घर में चारों तरफ घुमाइए। आपके मन की व्यथा, आपकी उदासीनता, आपके दुख, माता पिता की परेशानियां जितनी भी होंगी सारी उस घर उस दिन जितनी भी नेगेटिविटी होगी आपके ऊपर जो हावी है वो दूर हो जाएगी और पॉजिटिविटी आएगी। आपके मन को एक सुकून सा महसूस होगा, एक शांति सी महसूस होगी। ये एक काम जरूर करिएगा उस दिन। एक आपको ये भी कहने वाली हूँ कि मंदिर में जा सके तो बहुत अच्छी बात, अन्यथा आप <clears throat> हनुमान जी के आपके पूजा घर में ही सामने ही चित्र के सामने ही एक तेल के, सरसों का तेल का दीपक जरूर जलाइएगा सोमवती अमावस्या के दिन। शनि जयंती होने के कारण आप सब समझते हैं कि शनि भगवान हनुमान जी की पूजा से कितने प्रसन्न होते हैं। ऐसा सुनहरी मौका आ रहा है तो इस काम को छोटे से को जरूर कर लें कि एक दीपक सरसों के तेल का जलाएं उनके आगे और दो लौंग उसमें डाल दें, एक जोड़ा लौंग का, और डालने के बाद उनके सामने बैठकर एक हनुमान चालीसा का पाठ उस दिन जरूर कर लें सोमवार के दिन, क्योंकि ये सोमवती अमावस्या है, अमावस्या और शनि जयंती है उस दिन। ये एक काम उस दिन जरूर करें। एक मैं आपको ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आप उस दिन लौंग भगवान के आगे चढ़ाते हैं या नहीं चढ़ाते हैं तो भी जब भी कभी विवाह शादी के लिए कहीं जाएं, रिश्ते के लिए बात करने जाएं, कुछ भी करने जाएं, आप आपके चाहे तो भगवान के आगे चढ़ाए हुए प्रसाद के रूप में है, चाहे आपके डिब्बे में पड़े हैं किचन में, दो लौंग उठाइए और मुंह में डाल के ही घर से निकलिएगा। आप देखेंगे एक अद्भुत चमत्कार होगा कि आपके विवाह रिश्ते की जहाँ बात करने जाओगे आप वहाँ बनेगी, चाहे घर का कोई भी सदस्य जाए, मम्मी पापा भाई कोई भी जाए, तो आप इसको ज़रूर करिएगा। एक अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए आप अपनी मनोकामना विवाह की, शीघ्र विवाह की, शीघ्र योग बनने की देरी समाप्त हो जाए, इसके लिए कौड़ियाँ और लौंग ये आप <clears throat> ले लीजिए। इसको पांच कौड़ियाँ और पांच ही लौंग, पांच कौड़ियाँ और पांच ही लौंग लेकर एक लाल कपड़े में बांधकर अपनी मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करके, इस काम को तो मम्मी भी कर सकती है अपने बच्चों की मनोकामना पूर्ति को लेकर। बच्चे किसको, कोई भी मनोकामना आपकी हो सकती है, विवाह की तो हो ही सकती है, उसके साथ आपके जॉब की भी हो सकती है, आपके मकान बनाने की भी हो सकती है, आपके कोई और किसी कारोबार की भी हो सकती है। तो कोई भी मनोकामना पूर्ति के लिए आप ये लौंग लाल कपड़े में बांध के मनोकामना पूर्ति के लिए भगवान के आगे रख के अपनी अलमारी में रख लीजिएगा। ये आपके शीघ्र मनोकामना पूर्ण होने का एक सबसे बड़ा उपाय है। आगे एक और छोटा से बात कहना चाहूँगी, संध्या के समय में माँ भगवती माँ दुर्गा के आगे आप ग्यारह या इक्कीस लौंग लेकर ग्यारह या इक्कीस लौंग लेकर कपूर के साथ, कपूर की टिकिया की मैं गिनती नहीं बता रही हूँ, लौंग की बता रही हूँ आपको, लेकर और माँ भगवती के आगे जलाकर उनका ध्यान कीजिएगा और अपने विवाह की शीघ्र से शीघ्र मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करिएगा। भोलेनाथ को तो आप हमेशा सोमवार के दिन, वैसे भी सोमवार है और अमावस्या है तो भोलेनाथ की पूजा तो बनती ही बनती है, तो भोलेनाथ की पूजा ज़रूर करिएगा उस दिन। भगवान को <clears throat> एक लोटा जल में एक चुटकी तिल डाल लीजिएगा। देखिए, तिल वैसे भी अलग से नहीं कभी चढ़ाने चाहिए, मैं कभी भी नहीं चढ़ाती अलग से तिल भोलेनाथ को, हमेशा जल में ही डाल के चढ़ाइए। चाहे आप कटोरी में थोड़ा सा अलग से जल लेके उसमें एक चुटकी तिल डाल के और जल चढ़ा दें, लेकिन वो ज़रूर चढ़ाइए, वो चढ़ा दें। और उसके साथ ही तिल वाला जल चढ़ाने के बाद, अभिषेक करने के बाद भगवान के आगे दो लौंग, उनके एक जोड़ा लौंग का भगवान को ज़रूर अर्पित करिए। ये भोलेनाथ की पूजा में ये इतना काम भी ज़रूर कर दीजिएगा। पीपल के नीचे आपको हर हालत में एक दीपक करना है संध्या के समय में, और उसमें भी एक जोड़ा लौंग का ज़रूर डाल के आना है आपको। और हो सके तो जैसे कि शनि अमावस्या है, काली मिर्च का बहुत विधान है, और काली मिर्च आप और लौंग दोनों ही एक एक जोड़ा, एक जोड़ा काली मिर्च का, एक जोड़ा लौंग का, दोनों डाल के आप पीपल के नीचे अपनी प्रार्थना करते हुए, शनि भगवान का वास होगा उस दिन पीपल में, आप ये समझ लीजिए, शनि भगवान का वास होगा, आपके पितरों का वास होगा, सबका वास होगा वहाँ पर सोमवती अमावस्या के दिन। तो वहाँ पर विनती प्रार्थना करते हुए तीन परिक्रमा करें और अपनी विनती प्रार्थना करें शीघ्र विवाह की। और भी कोई आपके मन की कामना हो, आपके मम्मी पापा के मन की कामना हो, वो सारी पूरी होगी। ये संध्या के समय ज़रूर करके आए आप। आप ये मत कहिएगा कि आपके विवाह की एक मनोकामना पूर्ण होगी इन उपायों से, इसके साथ ही माँ लक्ष्मी की कृपा भी आप पर भरपूर बरसने वाली है। आपके अगर घर में धन की तंगी है, कोई बच्चों की नौकरी जॉब की बात है, तो वो भी समाप्त होगी और धन का आना शुरू हो जाएगा। आपको पता नहीं चलेगा धन कहाँ से आएगा और परिवार में पूरे खुशियाँ ही खुशियाँ हो जाएंगी। ज़रूर करें इस उपाय को सोमवती अमावस्या के दिन। video आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें ताकि इसी तरह के video लगातार मिलते रहें। कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव, जय शनिदेव अवश्य।